बिहार के मिथिलांचल में मनाया जाता है और इसमें जो है जी हाँ चांद को अर्घ दिया जाता है। सारे मिथिलानी जो है वो चांद को अर्घ। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। बिहार के मिथिलांचल में मनाया जाता है और इसमें जो है जी हाँ चांद को अर्घ दिया जाता है। सारी मिथिलानी जो है वो चांद को अर्घ देती हैं और इस दिन पकवान बनाया जाता है। दही का खास महत्व है। जी हाँ, मटकुरी में दही, मिट्टी के बर्तन में दही जमाया जाता है और शाम के टाइम में जी हाँ रंगोली बना के आंगन में अहिपन बना के इसमें सारी डालें जो होती हैं, डाली में सारा पिरिकिया जो भी पकवान बना हो रहता है, फल रहता है वो रख के और उसके बाद जी हाँ एक जो रहती हैं अर्घ जो देती हैं वो पूरे दिन फास्ट करके रखती हैं। और उसके बाद छत, आजकल तो घर में लोग आंगन तो है नहीं तो सारे लोग छत पे, शहर में छत पे करते हैं। अभी भी गांव में जो है वो आंगन में ही किया जाता है। अब बीच में मरर बनाया जाता है। मरर में जी हाँ जो है वो खीर और दाल भरा पूरी रहता है। दाल भरा पूरी से ढक दिया जाता है और जितने भी घर के जेंट्स हैं उस मरर जी हाँ अर्घ देने के बाद जो है वो सबसे बड़े जो घर के मेन जो जेंट्स होते हैं, सबसे बड़े जो होते हैं head head of the family, वो बैठते हैं। उसके बाद सारे लोग बैठते हैं और एक साथ सारा जेंट्स जी हाँ चौरचन में ही खाते हैं एक साथ। तो बहुत बड़ा अच्छा लगता है ये पर्व जो कि मिथिला का स्पेशल पर्व है। और इसमें जो है चांद को जी हाँ श्राप दिया गया था तो इससे मुक्ति मिल जाता है। चांद को जो कलंक लगा था इससे उसको चांद को मुक्ति मिलता है, इसीलिए ये पर्व मिथिला में मनाया जाता है और कहीं नहीं मनाया जाता है। और आप लोगों को बता दूं ये वीडियो को आप लोगों ने बहुत प्यार दिया और पिछले साल ये मेरा वीडियो जो है वो मैं आई बटन में लगा दूंगी, देख सकते हो वहाँ पे जाके सत्रह हज़ार लोगों ने इस वीडियो को देखा है मेरे चैनल पे। तो इसलिए मैं और बार बार आ रहा था कि 2023 में जी हाँ 2023 में चौरचन कब मनाया जाएगा, 2023 में चौरचन कब है, तो मैं सोची क्यों ना आप लोगों के लिए एक छोटा सा अपडेट कर दूं। ज़्यादा बड़ा तो वीडियो मैं बना नहीं रही हूँ, लेकिन फिर भी जितना मुझे नॉलेज है वो मैं बना वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। और अगर कभी मौका मिला मुझे मायके जाने का, जी हाँ ये पर्व जो है वो मेरे मायके में मनाया जाता है, मैं खुद मिथिला से हूँ तो इसे पर्व को मैं बहुत अच्छे से देखी हूँ, समझी हूँ। तो मैं सोची क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर करूँ, आप लोग को हेल्प हो जाएगा, क्योंकि आप लोग सर्च कर रहे हैं कि 2023 में जो है वो चौरचन कब है। तो फाइनली मैं बता दूँ उन्नीस सितंबर को है, जो कि भादर भाद्रपद में मनाया जाता है। तो आप लोग बना सकते हैं। आपको हमारा ये छोटा सा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.